बच्चों, पिछले अध्याय में हमने जनगणना के बारे में पढ़ा था। हमने देखा था कि जनगणना देश में प्रति 10 वर्ष में किया जाने वाला एक सर्वे है, जिसमें हम देश की जनसंख्या और उससे संबंधित बहुत सी जानकारियाँ प्राप्त करते हैं और संख्यात्मक रूप से हमको वहाँ जो जानकारियाँ मिलती है वो ही आंकड़े कहलाते हैं। कहीं ना कहीं ये जो जनगणना से प्राप्त आंकड़े होते हैं, उनका प्रयोग हम द्वितीयक समंक के रूप में करते हैं। जनगणना प्रत्येक 10 वर्ष में की जाती है। क्या पता चलता है हमको जनगणना से? घनत्व, यानी कि प्रति स्क्वायर फीट कितने लोग निवास करते हैं। लिंग अनुपात, स्त्री और पुरुष का जो अनुपात है वो हम जान पाते हैं। साक्षरता दर, महिला पुरुष की साक्षरता दर क्या है ये हम जान पाते हैं। ग्रामीण जनसंख्या कितनी है और शहरी जनसंख्या का क्या प्रतिशत है, ये सारी चीजें हम जनसंख्या की जनगणना के आधार पर हम जान पाते हैं। क्यों की जाती है जनगणना? देश में बहुत से आर्थिक और सामाजिक मुद्दे होते हैं, इन पर सरकार समय-समय पर बहुत सी योजनाएं बनाती हैं। इन योजनाओं के सुचारू क्रियान्वयन के लिए जनगणना करना आवश्यक होता है, ताकि जनगणना के आधार पर जो जानकारी मिल पाई है उसके आधार पर योजनाएं बनाई जा सके। सबसे पहले जो जनगणना थी सर्वप्रथम 1872 में की गई थी और 1881 से लगातार 10 वर्ष में 10-10 वर्ष के अंतराल में जनगणना की जाती रही है। पहली जनगणना जो हुई थी देश में वो सन उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी और अगर हम अभी तक के नवीनतम जनगणना की बात करें तो वो 2011 की जनगणना है। जनगणना के बारे में इसलिए हमारा जान लेना जरूरी है कि जैसे कि मैंने पहले भी बताया, हम द्वितीयक समंक के रूप में जनगणना के आंकड़ों का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर हमने जिन बिंदुओं को देखा उनके आधार पर अगर हम साक्षरता दर की बात करें तो साक्षरता दर के लिए ये जो हमारे जनगणना 2011 के आंकड़े हैं, अगर हम आज साक्षरता पर कोई सर्वे करना चाहें तो 2011 की जनगणना के आंकड़े हमारे लिए द्वितीयक समंक कहलाएंगे।
अगर हम ग्रामीण या शहरी जनसंख्या पर कोई सर्वे करना चाहें तो जनगणना 2011 के लिए जो आंकड़े हमको प्राप्त हुए हैं शहरी और ग्रामीण जनसंख्या को लेकर, ये आंकड़े हमारे लिए आज द्वितीयक समंक का काम करेंगे। तो चूँकि जनगणना द्वितीयक समंक का एक स्रोत है, इसलिए हमको जनगणना क्या है, क्यों की जाती है और कौन-कौन सी जानकारी उससे हमको हासिल हो सकती है, ये जान लेना बेहद ज़रूरी है। ऐसे ही सर्वे की बात अगर हम करें तो भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन के द्वारा समय-समय पर बहुत सारे सर्वे किए जाते हैं। ये जो सर्वे होते हैं इसमें सामाजिक और आर्थिक मुद्दों से रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक पर यहाँ पर चर्चा की जाती है और उनका सर्वे किया जाता है। इस सर्वे से जो हमको रिपोर्ट मिलती है वो त्रैमासिक रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है और सर्वेक्षण नाम की पत्रिका में इसका प्रकाशन किया जाता है। तो सबसे पहले ये राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन ने जो सर्वे किया वो 1950 में किया गया। ज़्यादातर देखा जाए तो इसके अंदर आर्थिक और सामाजिक मुद्दों के बहुत सारे सर्वेक्षण होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से साक्षरता, गरीबी, रोजगार, बेरोजगारी, ऋणग्रस्तता की दशाएँ, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, इस तरह की योजनाएँ जो सरकार द्वारा चलाई जाती है उनका क्रियान्वयन या उनसे क्या आउटपुट मिल रहा है, उनकी उपयोगिता कितनी सिद्ध हो रही है, इन सबको जानने के लिए इस तरह का सर्वे भारत सरकार द्वारा किया जाता है। यहाँ हमको राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन को जान लेने का मतलब ये है कि अगर हम साक्षरता, शैक्षिक सेवाओं का उपयोग, विद्यालयीन नामांकन यानी कि विद्यार्थियों की संख्या विद्यालयों में कितनी है, कितने लोग, कितने बच्चे विद्यालय जा रहे हैं, या रोजगार, बेरोजगारी, इनसे संबंधित कोई सर्वे अगर हम करते हैं तो अगर हम चाहें तो यहाँ पर पहले से जो सर्वे किए जा चुके हैं वो हम राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन की जो पत्रिकाएँ हैं, मैंने आपको बताया कि सर्वेक्षण नाम की पत्रिका प्रकाशित की जाती है, त्रैमासिक पत्रिकाएँ ये प्रकाशित करते हैं, तो उन पत्रिकाओं को हम द्वितीयक समंक के रूप में अपने अनुसंधान में प्रयोग में ला सकते हैं।
ऐसे ही अगर हम संगठन या प्रतिदर्श अनुसंधान की बात करें तो संगठन या प्रतिदर्श अनुसंधान जो होता है वो दो भागों में वर्गीकृत होता है। कौन-कौन से दो भाग हैं? समग्र का अध्ययन और दूसरा इकाई का अध्ययन। इसको हम आगे और विस्तारित रूप से पढ़ेंगे। फिलहाल यहाँ ये जान लेना पर्याप्त होगा कि समग्र यानी कि पूरे समूह का अध्ययन, जैसे कि कक्षा ग्यारहवीं के पूरी एक कॉमर्स के विषय की पूरी कक्षा का अध्ययन कर लेना यानी कि समग्र का अध्ययन, यह आएगा समग्र अध्ययन में। और अगर उस पूरी कक्षा में 50 विद्यार्थी हैं तो उनमें से एक या दो विद्यार्थियों को चुनकर सिर्फ उनके बारे में जानकारी अगर प्राप्त कर ली जाए तो ये आएगा इकाइयों का अध्ययन, यानी किसी एक या दो इकाई का अध्ययन। तो ये संगठन या प्रतिदर्श अनुसंधान कहलाता है। अब एक महत्वपूर्ण बिंदु आता है संगणना खोज या अनुसंधान प्रणाली। संगणना खोज या अनुसंधान प्रणाली में समग्र का ही अध्ययन किया जाता है। समग्र यानी कि पूरे समूह का ही अध्ययन किया जाता है। जैसे कि अभी हमने देखा एक उदाहरण के तौर पर कि कक्षा ग्यारहवीं के वाणिज्य विषय की जो कक्षा है उसमें अगर 50 विद्यार्थी हैं, अब हमको उनके रुचि या उनकी किसी कौशल का अध्ययन करना है, हमको पता लगाना है कि कॉमर्स विषय में उनकी रुचि क्यों है या कितनी है। तो अगर संगणना की हम बात करें, संगणना खोज प्रणाली की अगर हम बात करें, तो हम पूरे 50 विद्यार्थियों से प्रश्नावली भरवाएंगे या पूरे 50 विद्यार्थियों का हम वहां पर इंटरव्यू लेंगे। तो ये जो प्रणाली होगी वो कहलाएगी संगणना खोज अनुसंधान प्रणाली, क्योंकि इसमें समग्र यानी पूरे समूह का अध्ययन किया गया है। अब जब हम इस तरह से अध्ययन करते हैं, यानी कि पूरे समग्र के आधार पर जब हम कोई अनुसंधान करते हैं, तो उस अनुसंधान की कुछ विशेषताएं होती हैं। क्या विशेषताएं होती हैं कि इससे प्रत्येक इकाई का व्यक्तिगत अध्ययन हो जाता है, यानी कि अगर 50 विद्यार्थी हैं तो हर एक विद्यार्थियों से हमने जानकारी प्राप्त की तो हर एक विद्यार्थी का व्यक्तिगत अनुभव हमको पता चल जाता है, यानी कि बहुत ही सूक्ष्म अध्ययन यहाँ पे हो पाता है। दूसरी इसकी सबसे बड़ी विशेषता है कि यहाँ पर जो आंकड़े प्राप्त होते हैं वो विश्वसनीय होते हैं, क्योंकि हमने प्रत्येक स्टूडेंट से एक एक विद्यार्थी से प्रश्नावली भरवाई या हमने एक एक विद्यार्थी से प्रत्यक्ष साक्षात्कार लिया, डायरेक्ट हमने उसका इंटरव्यू लिया, तो यहाँ पर हमको जो आंकड़े प्राप्त हुए उसमें किसी प्रकार की त्रुटि, कोई गलती या पक्षपात की संभावना नहीं रहती, यानी कि ये जो आंकड़े होते हैं वो विश्वसनीय होते हैं, विश्वास करने के योग्य होते हैं। वैसे ही अगर हम बात करें तो यहाँ पर सभी इकाइयों की भिन्नता भी पता चल जाती है।
ओवरऑल हम जब अध्ययन करते हैं, समग्र का अध्ययन करते हैं, तो हमको दो चीज़ें पता चल पाती है। अगर हम रुचि का अध्ययन कर रहे हैं कि कॉमर्स विषय के विद्यार्थियों की रुचि कॉमर्स में क्यों है, क्यों उन्होंने ग्यारहवीं में कॉमर्स विषय लिया, तो हमको उसके, उसका जो आंसर मिलेगा वो समग्र में मिलेगा, सबकी रुचि का कोई एक ही आंसर मिलेगा। लेकिन जब हम व्यक्तिगत अध्ययन करते हैं, यानी कि संगणना विधि के अंतर्गत जब हम अलग-अलग विद्यार्थियों से अलग-अलग बार पूछते हैं तो अलग-अलग उत्तर उनके निकलकर हमारे पास आते हैं। तो यानी कि यहाँ पर व्यक्तिगत रूप से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसके उत्तर भी भिन्न-भिन्न, यानी कारण भी भिन्न-भिन्न हमको मिलते हैं। तो ये इसकी कुछ विशेषताएं हैं। लेकिन अगर हम इनके कुछ दोष की बात करें तो कुछ दोष भी यहाँ पर निकल के आते हैं। जैसे अब क्योंकि हमको प्रत्येक विद्यार्थी के पास जाना है, प्रत्येक विद्यार्थी से हमको प्रश्नावली भरवाना है या साक्षात्कार लेना है, तो जाहिर सी बात है कि समय बहुत अधिक लगेगा। दूसरी बात यह है कि मितव्ययी नहीं रह जाती, यानी कि धन बहुत अधिक लगेगा, क्योंकि किसी एक को से एक प्रश्नावली भराने की अपेक्षा हम 50 विद्यार्थियों से प्रश्नावली भरवाएंगे तो जाहिर सी बात है कि धन अधिक लगेगा ही। साथ ही तीसरी बात, श्रम भी यहाँ पर अधिक लगेगा, हमको मेहनत भी पहले की अपेक्षा ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो समय, श्रम और धन तीनों की अधिकता इस प्रणाली में रहती है। वैसे ही हम एक इसके दोष की बात करें तो सीमित क्षेत्र के लिए तो ये उपयुक्त है। छोटी, जैसे हमने सिर्फ कक्षा की बात की, कक्षा में 50 विद्यार्थी हैं तो वो क्षेत्र जो है वो सीमित हुआ, उसके लिए उपयुक्त है। लेकिन अगर हम पूरे स्कूल की बात करें कि पूरे स्कूल में 1000 विद्यार्थी हैं और सब पूरे 1000 विद्यार्थियों की रुचि, उनकी अभिरुचि किसमें है, उनकी कार्यक्षमता कितनी है, उसका अगर अध्ययन करना हो तो ये काफ़ी बड़ा क्षेत्र होगा और उस पूरे बड़े क्षेत्र में व्यक्तिगत रूप से जाकर विद्यार्थियों से बातचीत करना या व्यक्तिगत रूप से उनसे प्रश्नावली भरवाना थोड़ा सा कठिन काम होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि सीमित क्षेत्र के लिए तो बहुत अच्छी प्रणाली है, लेकिन विस्तृत क्षेत्र के लिए अनुपयुक्त है। वैसे ही इसके हम दोष की बात करें तो इसमें विस्तृत अध्ययन करना पड़ता है। जैसे मैंने पहले ही बताया कि समय ज़्यादा लगेगा, विस्तृत अध्ययन करना पड़ेगा, मतलब हमने व्यक्तिगत रूप से प्रश्न पूछे तो जाहिर सी बात है कि व्यक्तिगत रूप से उत्तर भी हमारे पास आए। तो एक एक विद्यार्थी का हमको अलग-अलग विश्लेषण करना, उनकी प्रश्नावली को अलग-अलग हमको जांचना और फिर हमको उसका एक निर्णय निकालना, ये हमारे लिए कहीं ना कहीं बहुत विस्तृत क्षेत्र यहाँ पर हो जाता है, बहुत ज़्यादा समय लगता है, उसके विश्लेषण में कहीं ना कहीं काफ़ी कठिनाई आती है। तो अगर हम संगणना प्रक्रिया की बात करें तो जहाँ उसमें बहुत सारे गुण हैं, बहुत सारी विशेषताएं हैं, वहीं उसके बहुत सारे दोष भी हैं। संगणना अनुसंधान के अंतर्गत हमने देखा कि किस प्रकार समग्र या समूह का अध्ययन करते हैं हम अनुसंधान के अंतर्गत। अब अगर हम बात निदर्शन अनुसंधान की करें तो ये एक न्यादर्श यानी कि सैंपल के रूप में अनुसंधान करता है। सैंपल जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है कि पूरे समूह का अध्ययन ना करके उस पूरे समूह में से किसी एक इकाई का यानी कि एक व्यक्ति का चयन कर लिया जाता है और उसी एक इकाई के आधार पर अनुसंधान किया जाता है। निदर्शन या न्यादर्श यानी कि अगर हम सैंपलिंग की बात करें तो यहाँ पर सिम्पसन एंड काफका की एक परिभाषा हम देखेंगे। उन्होंने कहा है कि निदर्शन समग्र की इकाइयों का वह अंश होता है जो पूर्ण समग्र के अध्ययन हेतु चुना जाता है, यानी कि पूरे ग्रुप या पूरे समूह में से किसी एक को चुन लेना। उदाहरण के तौर पर अगर मैं आपको बताऊं कि किसी कक्षा में विद्यार्थियों की अभिवृत्ति या रुचि का अध्ययन करना है तो सबका अध्ययन ना करके किसी एक को रैंडम रूप से, सैंपलिंग रूप से किसी एक का चयन कर लेना। कोई नियम नहीं, कोई सिद्धांत नहीं। जैसे आप अगर कक्षा में किसी विषय की पढ़ाई कर रहे होते हैं, रीडिंग कर रहे होते हैं, तो जो टीचर है वो कक्षा में आने के बाद जब वो पढ़ाना शुरू करते हैं तो अचानक ही आपकी कक्षा के बीच से किसी एक विद्यार्थी को उठाकर पढ़ने के लिए कहते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने न्यादर्श विधि का अध्ययन किया। उन्होंने ये नहीं देखा कि वो जो स्टूडेंट है उसकी आवाज़ अच्छी है या उस स्टूडेंट की स्पीड अच्छी है, वो अच्छा पढ़ता है। उन्होंने क्या किया, सिर्फ किसी भी पूरे पचास स्टूडेंट्स में से किसी भी एक स्टूडेंट को उठाकर वो पढ़ने के लिए कहते हैं। तो सिंपल सी, अगर हम सिर्फ इसी उदाहरण से देखें तो सिंपल सी बात है कि यही एक निदर्शन अनुसंधान का अच्छा उदाहरण होगा। अगर हम एक इसका और उदाहरण देखें, जैसे हम पृष्ठों की संख्या की बात करें, जैसे अगर आपको कहा जाए कि चार नंबर का जो प्रश्न है वो आपको डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है, तो क्या आप परीक्षा में वो चार नंबर का शब्द लिखने के बाद गिनती करते हैं कि मैंने डेढ़ सौ शब्द लिख दिए? ऐसा नहीं करते। हम अपने राइटिंग के हिसाब से, अपने अक्षरों की दूरी के हिसाब से अंदाज़ा लगा लेते हैं। सिर्फ एक पेज लिखकर हम अंदाज़ा लगा, लगा लेते हैं कि एक पेज में मेरे इतने शब्द आते हैं। तो पूरे पन्नों की गिनती तो हम नहीं करते। अगर 500 पृष्ठ की एक किताब है तो हम क्या शब्दों की गिनती करते रहेंगे कि कुल कितने शब्द हैं? किसी एक पन्ने का हम गिनती कर लेंगे, हम समझ जाएंगे कि एक पन्ने में इतने शब्द हैं तो पूरी बुक में कितने होंगे। इस तरह से अचानक से ही किसी का बिना किसी नियम, बिना किसी सिद्धांत से चयन कर लेना। अगर हम इसके गुणों की बात करें कि जब हम इस तरह की सैंपलिंग करते हैं, यानी पूरे समूह का अध्ययन ना करके किसी एक इकाई का चयन करके उसके का अध्ययन हम करते हैं, अगर हम इस विधि का अध्ययन करते हैं तो इसकी कुछ विशेषताएँ होती हैं। कौन-कौन सी विशेषताएँ होती हैं कि एक तो इसमें समय की बचत होती है, जैसे मैंने आपको बताया कि 50 विद्यार्थियों की एक कक्षा में से सबको प्रश्नावली ना भरवाकर या सबका साक्षात्कार ना लेकर किसी एक व्यक्ति का चयन कर लिया जाए तो वहाँ पर समय जाहिर सी बात है कम लगेगा। श्रम की अगर हम बात करें तो हमारा श्रम भी बचेगा, मेहनत भी बचेगी। समय की भी बात करें तो समय कम लगेगा। धन की हम बात करें तो हमको बहुत सारी प्रश्नावली नहीं बनानी पड़ेगी तो धन भी कम लगेगा। साथ ही यहाँ पर एक चीज़ और है कि निष्कर्षों की शुद्धता के लिए हमको थोड़ा सा उसका गहन अध्ययन करना यहाँ पर हमको जरूरी हो जाता है, क्योंकि वो जो निष्कर्ष निकलने वाला है वो पूरे 50 विद्यार्थियों की कक्षा में से किसी एक व्यक्ति के प्रश्नावली के आधार पर ही निकलने वाला है। तो एक बार यहाँ पर निष्कर्षों की शुद्धता की जांच कर लेनी चाहिए। अगर हम इसके दोष की बात करें तो कई बार पक्षपात की संभावना बनी रहती है। जैसे कई बार जो स्टूडेंट होते हैं उनके मन में भावना आ जाती है कि जो टीचर बार-बार उसी स्टूडेंट को पढ़ने के लिए कहती है। इस तरह की भावना, इस तरह की बात ना आ पाए, ये भी एक दोष है इस विधि का, तो इसका ध्यान रखना होता है। दूसरी अगर हम बात करें तो प्रतिनिधि इकाई का चयन करना कठिन हो जाता है, यानी कि उस पूरी 50 विद्यार्थियों की कक्षा में से अगर मुझे रुचि का अध्ययन करना है कि विद्यार्थियों की रुचि किस क्षेत्र में है, तो मैं कैसे पता लगाऊं कि इस 50 में से मैं किस विद्यार्थी का चयन करूं, ये एक थोड़ी सी कठिन बात हो जाती है। वैसे ही इसका एक दोष ये भी कह सकते हैं कि एक विशेष ज्ञान की आवश्यकता होती है। जब हम न्यादर्श पद्धति का अध्ययन करते हैं तो एक एक्सपर्ट, जैसे अगर टीचर जिस कक्षा में पढ़ा रहा है तो उसको अपने 50 विद्यार्थियों का लगभग अध्ययन मालूम रहती है, जानकारी रहती है कि कौन सा बच्चा किस विषय में वो पारंगत है, तो उसके आधार पर वो उसका चयन कर सकता है। लेकिन अगर टीचर के अलावा किसी दूसरे व्यक्ति को उन विद्यार्थियों का अध्ययन करना है तो दूसरा व्यक्ति जो है वो उन विद्यार्थियों के बारे में कुछ नहीं जानता है। ऐसे में किसी एक विद्यार्थी का चयन प्रतिनिधि के रूप में कर पाना कहीं ना कहीं कठिन होता है। तो ये उसके कुछ गुण भी हैं और दोष भी हैं। अगर हम उद्देश्यों की बात करें कि कब हम निदर्शन अनुसंधान का प्रयोग करते हैं, किस उद्देश्य से करते हैं, तो हम देखते हैं कि एक तो जब हमको समग्र की विशेषताओं का अध्ययन करना होता है तो हम यहाँ पर प्रतिनिधि इकाई का चयन करके उसके द्वारा मिले जो आंसर होता है उसके आधार पर हम समग्र का अध्ययन कर लेते हैं।
किसी विशिष्ट उद्देश्य की कम समय में अगर हमको पूर्ति करनी होती है, क्योंकि समय हमारे पास कम है, हम हर एक व्यक्ति से प्रश्नावली नहीं भरवा सकते हैं, हर एक पर अनुसंधान नहीं कर सकते, तो किसी एक को हम इकाई मानकर, प्रतिनिधि इकाई मानकर उसका अध्ययन हम कर लेते हैं। वैसे ही अगर हमको निरंतर जानकारी प्राप्त करनी है किसी विषय पर, तो हम बार-बार इतनी लंबी प्रक्रिया को, आंकड़ों का संकलन करने की जो प्रक्रिया होती है, बार-बार उसको दोहराने से अच्छा है कि हम एक प्रतिनिधि इकाई, मतलब समग्र में से किसी एक का अध्ययन कर लें और उसके आधार पर हम किसी निष्कर्ष तक पहुँच जाएं। तो ये कुछ ऐसे उद्देश्य हैं जहां हमको निदर्शन अनुसंधान का प्रयोग करना ज़्यादा सही लगता है। अब अगर हम यहाँ पर निदर्शन अनुसंधान के आवश्यक तत्वों की बात करें तो सबसे पहला तत्व इसमें हम देखते हैं कि इसमें प्रतिनिधि इकाई का होना जरूरी है। जैसे कि हम देखते हैं कि हम समग्र का अध्ययन न करके किसी एक इकाई का अध्ययन करते हैं, तो उस एक प्रतिनिधि इकाई का होना यानी कि उसका चयन होना बहुत जरूरी होता है। दूसरा इसका तत्व है कि निदर्शन इकाइयों की संख्या, जैसे मैंने कहा कि 50 विद्यार्थियों में जरूरी नहीं कि हम एक इकाइयों का चयन करें, हम अपने अनुसंधान के क्षेत्र के अनुसार एक, दो, चार, दस इकाइयों का चयन हम कर सकते हैं। तो संख्या जो है वो एक या एक से अधिक दो, चार, छः भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि आपका अनुसंधान का जो क्षेत्र है, कितने लोगों पर आप अनुसंधान कर रहे हैं। तीसरा इसका तत्व एक ये देखने को मिलता है कि इकाइयों की जो प्रकृति होती है उनमें भिन्नता होती है। जैसे मैंने आपको बताया कि हमने 50 की संख्या वाले एक कक्षा में विद्यार्थियों की रुचि, उसकी, उनकी अभिवृत्ति का हम अध्ययन कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि अगर हम उसमें से 10 विद्यार्थियों का चयन करते हैं तो उन दसों विद्यार्थियों के द्वारा उनकी रुचि, अभिव्यक्ति या कौशल के बारे में जो हम प्रश्न करेंगे, सभी में भिन्नता होगी, सभी के उत्तरों में भिन्नता होगी। तो ये बात भी देखने को मिलती है। वैसे ही इसका एक तत्व हम ये कह सकते हैं कि जिस विषय पर हम अनुसंधान कर रहे हैं उसमें विषय में समानता होनी चाहिए। जैसे हम रुचि पर अध्ययन कर रहे हैं तो रुचि से संबंधित प्रश्न, यानी कि हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि एक ही तरह की प्रश्नावली सारे विद्यार्थियों से हमको भरवानी है और दशाएं एक होनी चाहिए। जिस विषय पर हम अध्ययन कर रहे हैं, जिस समय में हम कर रहे हैं, वो सारा दशाएं और जो समय है वो एक ही होना चाहिए। ऐसे नहीं कि हमने आज तीन चार बच्चों से प्रश्नावली भरवाई, फिर एक महीने बाद दो चार बच्चों से और भरवाई, क्योंकि मानसिकता के आधार पर बहुत सारे परिवर्तन होते रहते हैं, तो इसका ध्यान रखना भी जरूरी होता है। तो ये सारे उसके आवश्यक तत्व हैं। अब अगर हम निदर्शन की विधियों की बात करें, निदर्शन की अभी हमने कुछ संक्षिप्त विधियां देखी। ओवरऑल निदर्शन एक बहुत बड़ा क्षेत्र है, इसके अंतर्गत बहुत सारी विधियां आती हैं। उन विधियों की कुछ अपनी विशेषताएं होती हैं, उन विधियों में बहुत सारे दोष भी पाए जाते हैं।
किन किन विधियों का प्रयोग किन किन उद्देश्यों के आधार पर किया जाता है, ये हम देखेंगे। सबसे पहले हम एक टेबल के अनुसार ये जान लेंगे कि कौन-कौन सी निदर्शन की विधियां होती हैं, किस तरह से इनका वर्गीकरण किया गया है। आइए देखते हैं। निदर्शन की विधियों को यहाँ पर दो भागों में बांटा गया है, दैव निदर्शन और दूसरा है अदैव निदर्शन रीति। अब जो दैव निदर्शन की रीतियां हैं उनको भी दो भागों में बांट दिया गया है, निर्बाध यानी कि सरल दैव निदर्शन और प्रतिबंधित दैव निदर्शन। अब यहाँ पर जो प्रतिबंधित दैव निदर्शन है उसको भी तीन भागों में बांट दिया गया है, स्तरीय निदर्शन, व्यवस्थित निदर्शन और साथ में बहुस्तरीय निदर्शन। दूसरा जो हम अदैव निदर्शन की बात करेंगे, दैव निदर्शन मतलब रैंडम सैंपलिंग और अदैव यानी कि नॉन रैंडम सैंपलिंग। तो अगर हम नॉन रैंडम सैंपलिंग यानी कि अदैव निदर्शन की बात करते हैं तो इसका अध्ययन भी हम तीन भागों में बांटकर करेंगे, सविचार निदर्शन, अभ्यंश निदर्शन और सुविधानुसार निदर्शन। तो निदर्शन की इन पूरी विधियों को, उनकी विशेषताओं को, उनके दोषों को और किन-किन क्षेत्रों में उनको हम अप्लाई कर सकते हैं, इसको हम इस पूरे अध्याय के अंतर्गत देखेंगे।